सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। और आज हम बात करने जा रहे हैं दो शेयरों को लेकर, जयप्रकाश पावर वेंचर जिसके अंदर हमें लगभग दो परसेंट करीब गिरावट देखने को मिली, और जो दूसरा शेयर है वो यहाँ पर आप लोग देखोगे reliance power जिसके अंदर हमें वन परसेंट के करीब गिरावट देखने को मिली है। तो दोनों शेयर ही हमें जो गिरावट में आते हुए नजर आए हैं। साथ में आप लोग देखोगे जो पावर सेक्टर के स्टॉक्स हैं खास करके उनमें हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को, जैसे जे एस डब्ल्यू एनर्जी हो गया, इसमें भी फॉल बना है चार परसेंट के करीब। तो चलिए भी फटाफट से दोनों शेयरों के ऊपर डिटेल में डिस्कशन करेंगे, कल के लेवल्स क्या रहेंगे, क्या लॉन्ग टर्म इनके लिए चलना सही है या फिर नहीं। तो चलो देखते हैं पहले JP power को। तो जयप्रकाश के अंदर कल तो आपको दो ढाई परसेंट के करीब जो है अभी तेजी बनते नजर आई थी, और आज आप लोग देखोगे शेयर दो ढाई परसेंट के आसपास फिर से टूट गए हैं, यानी कि उतार चढ़ाव स्टॉक में चल रहा है। और इन सब के चलते स्टॉक में बल्क डीले भी हो रही है, यानी ऑपरेटर गेम भी स्टॉक में चल रहा है, बड़े प्लेयर स्टॉक में घुसे हुए हैं। और इसीलिए मैंने आपको जो है इसका जो पी ई रेशियो है, R S I M F I, वो आपको मैं दिखाता रहता हूँ ताकि आप लोग जो है यहाँ पर अवेयर रहो। ठीक है, लेवल्स के ऊपर काम कीजिए शेयर के अंदर। और लॉन्ग टर्म के लिए देखो भाई, जो भी निवेशक इस अंदर पैसा लगा चुके हैं या लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म विजन ही सोचें, यानी कि ज़्यादा भी इसके अंदर पैसा नहीं लगाना है। हज़ार दो हज़ार क्वान्टिटी अगर एज ए लॉन्ग टर्म के लिए लेकर रखना चाहो तो कोई दो राय नहीं है, लेकर रख सकते हो भी तीन चार साल के लिए, पाँच साल के लिए, वो अपना एक लक होगा अगर स्टॉक इन फ्यूचर में चला तो। लेकिन जिस हिसाब से कंपनी के फंडामेंटल्स हैं, आप लोग देखो बुक वैल्यू है, उस हिसाब से स्टॉक में भी फ्यूचर में चल सकता है, ये गारंटी नहीं कह सकता मैं भी हाँ चलेगा ही, क्योंकि भाई देखो जिस सेक्टर में कंपनी काम करती है ना वो इन फ्यूचर में ग्रो हो सकता है। और आप लोग देखोगे अपना जो ये पावर सेक्टर है, ये थर्मल पावर के ऊपर ही ज़्यादातर तो आप लोग देखोगे डिपेंड है, लेकिन मे बी फ्यूचर के अंदर ये ग्रीन एनर्जी में भी अपने प्रवेश कर सके तो वहाँ से इसके अंदर एक अच्छी ग्रोथ आ सकती है। तो इसलिए हम उतनी ही क्वांटिटी लगाएंगे, इसके अंदर उतना ही पैसा लगाएंगे जितना हम लोग रिस्क ले सके, यानी कि हज़ार दो हज़ार क्वांटिटी आपके जितने भी बस के हो उतनी आप इसके अंदर जो है पैसा लगा सकते हो। तो चलिए अब जानते हैं अभी शॉर्ट टर्म के जो टारगेट्स हैं, intraday, short term, swing trade, उनके लिए तो रहने वाले हैं ना टारगेट्स। तो चलिए वो देखते हैं कल के क्या होने वाले हैं इसके लेवल्स। वॉल्यूम की बात करें तो आठ करोड़ की वॉल्यूम आज स्टॉक में लगते नजर आई है। सात तीस के भाव पर जो शेयर है वो क्लोजिंग लिया है आज के दिन। और आज आप लोग देखो जो गिरावट का मेन रीजन है तो आप लोग देखो कि इसका जो एम एफ आई है ये सेवेंटी प्लस में था, अभी आप लोग देखो ये अच्छी रेंज में आती हुई नजर आई गिरावट के बाद। और यहाँ पर आप लोग देखोगे ये जो आर एस आई है ये सिक्सटी एट पर, ये भी सेवेंटी के आसपास है। एम जो इसका पी रेशो है तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई है भाई, तो ये नेगेटिव इफेक्ट जो है स्टॉक के ऊपर डालते हैं। तो रही बात अब इसके अंदर शॉर्ट टर्म वालों के लिए लेवल्स की, तो चलिए पहले इसका डाटा देख लेते हैं, डाटा कैसा रहा है फिर उसके बाद इसके लेवल देखेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी जयप्रकाश पावर के जो डाटा हमें देखने को मिला, प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी, सात पचास, ओपन हुआ सात साठ, हाई लगाया सात पैंसठ, फिर जो शेयर है वो नीचे में गया सात तीस तक, यानी स्टॉक में तेजी बनी पहले, उसके बाद जो शेयर है वो नीचे आया, उतार चढ़ा हुआ ना। इसी के चलते बाइंग ऑर्डर लगते हुए नजर आया तकरीबन एक लाख तिरानवे हज़ार क्वांटिटी का। तो फिर से आप लोग देखोगे बाइंग जो ऑर्डर है वो स्टॉक में लगते नजर आए, तो एक बाय जोन में आज गया ना स्टॉक फिर से। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात करें तो लगभग आप लोग देखोगे चौंतीस परसेंट के करीब जो डिलीवरी वो उठी है, डिलीवरी भी लगभग ठीक ठाक ही उठते हुए नजर आई है। तो चलिए अब इसका देखते हैं चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे जयप्रकाश पावर वेंचर के अंदर हमें जो एक अच्छी रैली बनते हुए नजर आ रही है। काफ़ी टाइम हो गया है जब से कंपनी के रिजल्ट्स हैं ना, तब से स्टॉक में एक अच्छी रैली बनी हुई है। ऐसे में आप लोगों को मैंने बोला था कि सात पंद्रह का आप लोग नीचे में सपोर्ट लेकर स्टॉक में जो है अभी ट्राई कर सकते हो। ये मैं भी जो है अभी अट्ठा आठ रुपये पाँच पैंसठ पैसे, सॉरी आठ रुपये पैंसठ पैसे के जो टारगेट्स है वो आपको ऊपर में दिखा सकता है। तो उसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा और सात रुपये पंद्रह पैसे का स्टॉप लॉस पुट करके चलना है। अगर सात पंद्रह को नीचे में काटे तो स्टॉक से एग्जिट मारो, चाहे आपको लॉस हो, चाहे आपको प्रॉफिट हो, चाहे आपको कुछ भी हुआ हो, सात पंद्रह को नीचे में काटे तो एग्जिट मारो और सात पंद्रह के ऊपर में रहे तो स्टॉक में बैठिए और ऊपर में ये आपको टारगेट दिखा सकता है आठ रुपये पैंसठ पैसे के। यह भाई शॉर्ट टर्म वालों के लिए या फिर स्विंग ट्रेड करना चाहते हो उनके लिए, ठीक। तो यही लेवल रहेंगे, इन्हीं लेवलों के ऊपर आपका फोकस करना चाहिए। इंट्राडे वालों के लिए भी, कल के लिए भी नीचे में सपोर्ट तो यही है, सात पंद्रह की सपोर्ट, रेजिस्टेंस रहेगा लगभग सात पैंतालीस का। अगर सात पैंतालीस ब्रेक हुआ तो ऊपर में ये सात पिचासी तक के टारगेट्स आपको दिखा सकता है। तो यहाँ से स्टॉक के जो अभी फिर से गिरावट के संकेत बढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर थोड़ा संभल के चलना आई थिंक सबसे बेस्ट रहेगा। तो चलिए एक बार देख लेते हैं, अभी अब JP power तो हो गया, अब आर पावर के ऊपर भी थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर अभी आप लोग देखोगे भी शेयर को लेकर भी मैंने सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग करने के लिए आपको बोला है। जब तक कंपनी का जो डेप्ट है वो क्लियर नहीं हो जाता ना भाई, तब तक इसके अंदर जो ना अभी लॉन्ग टर्म विजन मेरे हिसाब से थोड़ा सा गंभीरता में लेना चाहिए आपको, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर डेप्ट बहुत ज़्यादा हाई है, चलते कंपनी हर क्वार्टर के दौरान डेप्ट पे करने में ही अपने सारे इंटर जो इनकम है वो निकल जाती है। तो ऐसे में कंपनी के ऊपर जो इक्कीस हज़ार करोड़ का डेप्ट है ना, वो डेप्ट क्लियर होगा तभी लॉन्ग टर्म में मज़ा है इसके अंदर पैसा लगाने में। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट शेयर सामने उभर कर आया है सुजलॉन एनर्जी, जिसने हाल ही में क्यूआईपी के जरिए फंड रेज करके अपना सारा डेप्ट क्लियर किया है। तो वो एक अच्छा शेयर है, इन फ्यूचर में ग्रोथ उसके अंदर ज़बरदस्त रहेगी। तो इस प्रकार आप लोग जो सुजलॉन एनर्जी के अंदर ट्राई करना चाहो तो वहाँ पर कर सकते हो। और आर पावर की रही बात लेवल्स की, तो चलिए भाई कल के लेवल्स देख लेते हैं। वैसे भी यहाँ पर तो हमें गिरावट के संकेत देखने को मिले हैं। अभी आज फिर से जो शेयर वन परसेंट के करीब टूटा है, सोलह पचपन के भाव पर स्टॉक जो हमें क्लोजिंग लेते नजर आए, नौ करोड़ पचपन लाख की वॉल्यूम भी स्टॉक में लगी है। और आज जो वो मार्केट के अंदर फॉल बना है वो आपने देखा होगा अभी एक्सपायरी का दबाव, साथ में आप लोग देखोगे ग्लोबल मार्केट का दबाव, यूरोपियन मार्केट भी ऑलरेडी नेगेटिव, तो इन सबका यानी कि ओवरऑल चारों तरफों से हमें जो अभी हमारी इंडियन मार्केट आज पिटती हुई नजर आई है। तो चलिए एक बार इसका चार्ट देख लेते हैं। तो आर पावर के जो लेवल्स है वो देखने से पहले एक बार डाटा देख लेते हैं। प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी, सोलह पिचहत्तर ओपन हुआ, सोलह सत्तर के भाव पर, फिर हाई जो लगा है सोल सत्रह पच्चीस, फिर लो रहा है इसका सोलह पैंतालीस और सोलह रुपये पचपन पैसे के आसपास स्टॉक ने क्लोजिंग ली है। तो स्टॉक में उतार चढ़ाव बनते रहे ना इसके अंदर भी, क्योंकि मार्केट के अंदर आज दबाव था भाई, ठीक है। और इसी के चलते मार्केट प्राइस के ऊपर आप लोग देखोगे लगभग चार लाख बानवे हज़ार का एक सेल ऑर्डर हमें लगते नजर आया है, जो कि एक नेगेटिव संकेत है। वहीं डिलीवरी पोजिशन की बात है तो लगभग साढ़े सत्रह परसेंट के करीब डिलीवरी उठी है, डिलीवरी भी कम, आठ करोड़ के आसपास शेयर ट्रेड हुए हैं, जिनमें से एक करोड़ उनतालीस लाख के करीब डिलीवरी उठी है, डिलीवरी भी कम उठी है, सेलिंग प्रेशर तो इस स्टॉक के अंदर भी कल के दिन हमें जो अभी एक गिरावट के संकेत आ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं अब इसका चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी स्टॉक के अंदर काफ़ी टाइम से एक स्ट्रांगली अप ट्रेंड बना हुआ था ना अभी, इस अप ट्रेंड को अब यहाँ पर आप लोग देखोगे भी विराम सा मिलते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि स्टॉक ने इस अप ट्रेंड को नीचे में काट दिया है और हमारा जो सपोर्ट था सोलह रुपये पचहत्तर पैसे वो भी हमें कटते हुए नजर आए। तो यहाँ से स्टॉक में अब गिरावट के जो संकेत है वो बढ़ रहे हैं, ठीक है। नीचे में अगर सपोर्ट ले सकते हैं तो इस लेवल के आसपास पंद्रह नब्बे के आसपास सपोर्ट ले सकता है, अदरवाइज ये शेयर यहाँ से जो अभी गिरावट के संकेत दिखाई दे रहे हैं, इसके अंदर एक हैवी सेलिंग स्टॉक में ऑलरेडी बन चुकी है। तो जो भी निवेशक इसके अंदर जो अभी शॉर्ट टर्म इंट्राडे वगैरह करना चाहें तो सोलह नब्बे सॉरी पंद्रह नब्बे का जो है नीचे में सपोर्ट रहेगा और वो यहाँ पर ट्राई करना चाहे तो ट्राई कर सकता है। अदरवाइज मेरा कोई इसके अंदर जो है डिसीजन नहीं है कि आप लोग इस शेयर के अंदर पैसा लगाओ, क्योंकि स्टॉक में अब ऊपर के लेवल से आप लोग देखोगे जो गिरावट से वो होने स्टार्ट हो चुकी है। रिजल्ट्स भी आपने देखे होंगे भी कैसे आए थे, तो बहुत ज़्यादा दबाव है स्टॉक के ऊपर। तो इस शेयर के साथ जो अभी संभल के चलना आई थिंक सबसे बेस्ट है। जिन भी निवेशकों ने पहले यहाँ पर होल्डिंग ली थी, ठीक है, हमारा जो सपोर्ट था वो तो टूट चुका है। अगर सपोर्ट के ऊपर में आए शेयर तो अच्छी बात है, अदरवाइज आप लोग देखोगे इस शेयर से मेरा तो एग्जिट लेने का मन है और आगे आपकी मर्जी भी पंद्रह रुपये नब्बे पैसे का एसएल पुट करके अगर बैठना चाहो तो आपकी मर्जी, नीचे में सपोर्ट ही अगला इसका। आई होप आपके सारे डाउट दूर होंगे दोनों स्टॉक्स को। अगर फिर भी कुछ भी पूछना हो कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.